हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का Doubtnut लाइव में। और बच्चों आज की ये जो क्लास है, आज हम हमारा past tense बिल्कुल खत्म कर देंगे। क्या करेंगे? Past tense खत्म कर देंगे। कल हमने past tense शुरू किया था, किया था कि नहीं किया था? यस, बिल्कुल हमने कल past tense शुरू किया था। और आज हम क्या करेंगे? पास्ट परफेक्ट और past continuous tense जो है वो भी कंप्लीट कर देंगे। तो मेरे को एक बात बताओ जल्दी से कि मैंने past indefinite tense को पहचानने का क्या तरीका बताया था और past continuous tense को पहचानने का क्या तरीका बताया था? मुझे जल्दी से कमेंट्स में बताओ कि इन दोनों के मैंने आपको क्या तरीके जो हैं वो बताए थे। जल्दी से बताओ, past indefinite को कैसे पहचानोगे? मैंने आपको बताया था कि ता था, ते थे और ती थी, या फिर कर लिया, चला गया। तो इस तरीके से जिस भी वाक्य के अंत में आएगा ना, तब आपको पता चल जाना चाहिए कि ये past indefinite का है। मतलब कोई भी एक्शन जो पास्ट में ही शुरू हुआ और पास्ट में ही खत्म हो गया, प्रेजेंट में नहीं हो रहा, ठीक है। past indefinite का पता चल गया था। इसके साथ मैंने बहुत चीजें बताई थी, जैसे कोई पास्ट हैबिट्स हो सकती है कि पहले आपको हैबिट्स थी ऐसी, तो आप यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं, है ना, तो वहां पर आप वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा सकते हैं। फॉर्मूला क्या था past indefinite पहचानने का? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, यही था। नेगेटिव बना रहे थे तो डिड का इस्तेमाल कर रहे थे, और जब हम डिड का इस्तेमाल कर रहे थे तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा रहे थे, लगा रहे थे। यहां तक कोई दिक्कत? यही चीज हम कर रहे थे। फिर बारी आई थी कॉन्टिन्यूअस टेंस की, और कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि कोई भी चीज जो एक्शन में है, कोई भी चीज जो एक्शन में है, मतलब रही थी, रुको एक सेकंड, है बोल रही हूं मैं भी यार, हद है, रहा था, रहे थे, रही थी, है ना, यही पहचान रहे थे। आगे लिख लेते हैं, ज्यादा ही लिख देती हूँ मैं, थोड़ा सा चाहती हूँ कि फर्स्ट उस पर थोड़ा सा लिखूंगी फिर वहीं लिखती चली जाती हूँ। सो देखो, पास्ट, येलो कलर दिख रहा है क्या आप लोगों को? नहीं दिख रहा होगा शायद। <clears throat> Past continuous tense जो है उसको पहचानने का तरीका क्या था? रहा था, रहे थे, रही थी, यही था ना। मैं कल सो रहा था, मैं कल सो रहा था जब मेरी दोस्त जो है वो आई। मैंने एक एग्जाम्पल दिया था कि मैं चाय बना रहा था जब वो आई, मैं सोने जा रहा था जब बिजली चली गई। समझ रहे हो? जब बिजली गई, पास्ट में जो एक्शन हुआ और पास्ट में ही हो गया, मतलब जब बिजली गई तो उस समय कौन सा एक्शन हो रहा था? वो सो रहा था, या फिर कह सकते हैं कि राम सो रहा था जब बिजली गई। तो जब बिजली गई पास्ट में, उस समय कौन सा एक्शन हो रहा था कि राम जी जो हैं वो सो रहे थे। तो वो एक्शन कंटिन्यू में था, चल रहा था, लगातार हो रहा था, रुका नहीं था पास्ट में। आज बात करेंगे हम, किसकी बात करेंगे आज, किसी को पता है क्या? हाँ, तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस में बताओ कौन सा वाला आप हेल्पिंग वर्ब यूज कर रहे थे? वाज वर का यूज आप कर रहे थे, वाज और वर का इस्तेमाल कर रहे थे। वाज लगा है सिंगुलर के लिए, साथ ही साथ आई के लिए भी, और वर जो लग रहा था वो लग रहा था प्लूरल सब्जेक्ट्स के लिए। इन्हीं के लिए लग रहा था ना? लग रहा था कि नहीं लग रहा था? लग रहा था या नहीं लग रहा था? जवाब दो भाई, सो गए हो क्या? चलो अब आज बेटा हम पढ़ने वाले हैं past perfect tense के बारे में। तो past perfect tense की पहचान कैसे करोगे? क्या चीज? past perfect tense की पहचान कैसे करोगे? कैसे करोगे? चुका था, चुके थे, चुकी थी, यही बोलोगे? चुका था, चुके थे, चुकी थी। अगर आपने देखा हो प्रेजेंट परफेक्ट, कर लिया है, कर चुका है, चुके हैं, चुकी है, तो भाई उससे अगर इसमें बदल रहे हो तो ज्यादा डिफरेंस नहीं आता, बस है और थे का ही डिफरेंस आता है। ठीक है, दो क्विज भी होंगे आज की क्लास में, डेली जैसे क्विज होते हैं तो दो क्विज भी होंगे क्लास में, तो उनका भी ध्यान रखना है। चलो, पास्ट परफेक्ट की पहचान किससे कर रहे हैं हम? चुका था, चुके थे और चुकी थी से हम क्या कर रहे हैं? पास्ट परफेक्ट की पहचान कर रहे हैं। और इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब कौन सा लगेगा? हैड हेल्पिंग वर्ब इसके अंदर लगेगा। कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगेगा? हैड हेल्पिंग वर्ब लगेगा। और हैड के साथ वर्ब की फॉर्म कौन सी लगेगी? थर्ड फॉर्म लगेगी। तो बना दो formula, subject plus had प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। बन गया? बन गया कि नहीं बन गया? अब कुछ एग्जाम्पल्स देख रहे हैं। आसमान में सितारे चमक चुके थे। आसमान में सितारे चमक चुके थे। बताओ क्या लिखोगे? चमक चुके थे। जल्दी से बनाओ इसको। आसमान में सितारे चमक चुके थे। जल्दी से बनाओ इसको। past perfect tense है, चुके थे से पता चल गया, फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है, राइट? तो देखो, what is the subject here? The stars had shone in the sky. कोई दिक्कत आई? कोई दिक्कत ऐसा वाक्य बनाने में? एक और, अमेरिका इराक पर हमला कर चुका था। हमला कर चुका था। बताओ, अमेरिका इराक पर हमला कर चुका था, क्या बनेगा इसका? अमेरिका, कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगाऊं? हैड, वर्ब की थर्ड फॉर्म, हमला है यहां पर वर्ब, इसकी थर्ड फॉर्म अटैक, अटैक की third form attacked on Iraq. यहां तक कोई प्रॉब्लम? और सेंटेंसेस बनाए, चलो बनाओ। बारिश हो चुकी थी, बारिश हो चुकी थी। बनाओ इसका जल्दी से। बारिश हो चुकी थी, इसका बनेगा it had rained.
ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत? आगे बढ़े और एग्जाम्पल्स करने हैं या समझ में आ गया past perfect tense क्या है? जल्दी बताओ। पहचानने में कोई दिक्कत हुई या वाक्य बनाने में कोई भी दिक्कत हुई? नहीं हुई ना? तो नहीं होती है। एक बार फॉर्मूला पता चल गया और आपने पहचान लिया कि ये वाक्य कौन से टेंस का है, तो आप इजीली फॉर्मूला की मदद से अपना वाक्य बना सकते हो। बना सकते हो कि नहीं बना सकते? अब जल्दी बताओ, आगे बढ़ते हैं। यहां तक का क्लियर हो गया? अब अगर, अब क्या बात करेंगे कि अगर past tense में, जैसे हमने पास्ट इंडेफिनिट में देखा था कि सीरीज ऑफ एक्शन, कि लगातार दो तीन काम जो है वो पास्ट में ही शुरू हुए और पास्ट में ही खत्म हो गए थे। सेम पास्ट परफेक्ट में भी होगा कि जब भूतकाल में क्या चीज, जब पहचानने के तरीके हैं ये, जब भूतकाल में मतलब कि past tense में, कब, जब भूतकाल में क्या होगा, एक के बाद दो कार्य, एक के बाद, आपको दिखाई दे रहा है, समझ में आ रहा है लिखा हुआ, एक के बाद दो कार्य समाप्त हों। कैसे? एग्जाम्पल बताती हूं मैं आपको, किस तरीके के वाक्य आएंगे इसके अंदर बताऊं। मेरे स्टेशन पर पहुंचने से पहले, ये मिटा देना, मेरे स्टेशन पर पहुंचने से पहले, पहुंचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी, ट्रेन जा चुकी थी। कैसे बनाओगे? जल्दी बताओ कैसे बनाओगे? मेरे स्टेशन पर पहुंचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी, कैसे लिखोगे? Train had left ये समझ में आया? ट्रेन जा चुकी थी। कब जा चुकी थी? मेरे स्टेशन पर पहुँचने से पहले। So train had left before I reached the station. समझ में आया? एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। मेरे स्टेशन पर पहुँचने से पहले, से पहले नहीं लिखा मैंने, ओके पकड़ लेते हो आप लोग। से पहले ट्रेन जा चुकी थी, ठीक है। So train had left before I reached the station. आगे एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं बेटा इससे रिलेटेड, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या कोई दिक्कत लग रही है यहाँ पे? वाक्य बना पा रहे हो या नहीं बना पा रहे हो, जल्दी बताओ। चलो एक और वाक्य हम यहाँ पर देखेंगे, और वो वाक्य क्या है? वृद्ध के मरने के बाद डॉक्टर नहीं आया था। वृद्ध के मरने के बाद डॉक्टर नहीं आया था। बताओ कैसे बनाओगे अब इसको, क्या लिखोगे? The doctor did not come. ये आपने किसमें बनाया है? The doctor did not come, past indefinite में आया था, डॉक्टर नहीं आया था, तो डॉक्टर did not come, चुका था नहीं बोला है ना यहाँ पे, आया था बोला है, ठीक है। So the doctor did not come after the old lady had died, after the old महिला लिख सकते हैं हम, वृद्ध महिला, ठीक है, after the old lady had died.
ठीक है, वृद्ध महिला के मरने के बाद डॉक्टर नहीं आया था, तो डॉक्टर नहीं आया था, पास्ट इंडेफिनिट वाला सेंटेंस लिखा हमने, the doctor did not come. वृद्ध के मरने के बाद after the old had died, मतलब कि वो मर चुका था, है ना, वो क्या हो चुका था, वो मर चुका था, तो उसके मरने के बाद जो डॉक्टर है वो नहीं आया था, तो the doctor did not come after the old lady had died. Past perfect clear हो गया। अब क्या करेंगे, एक हम क्विज खेल लेते हैं फटाफट से। चलो, तो आपके क्विज का पहला क्वेश्चन है, we blank space finished eating dinner. We blank space finished eating dinner. Had not, not had, would had not, none of the above. Had they blank space to her before? Had they blank space to her before? So spoke, spoken, spoked या none of the above. क्या होगा जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी। क्लियर? सो भाई had they to her before, had के साथ क्या लगेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, तो स्पीक, स्पोक, स्पोकन। क्या लिखा है आपने? ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट ऑप्शन चॉइस होगा। We blank space finished eating dinner, had not, not had, had had not. अच्छा ये मैंने क्या, यार आज मेरे को क्या हो रहा है, मैं पता नहीं क्या क्या बोले जा रही हूँ। ये है हैड हैड not, जब हम ऐसे करके लिखते हैं ना तो ये हैड होता है, वुड नहीं होता है, ठीक है। हैड हैड not या none of the above. So we had not, अगर आप हैड के साथ नेगेटिव बना रहे हो तो हमेशा बताया गया है हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाना है। किसी भी टेंस में आपको नकारात्मक वाक्य बनाना है तो आप क्या करोगे, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा दोगे। सो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यही होगा करेक्ट ऑप्शन चॉइस, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे।
अब हमने ये तो देख लिया सिंपल जो सेंटेंस बना रहे थे हम लोग, सकारात्मक वाक्य। अब उसका ही अगर नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो क्या करोगे? Subject plus had plus not plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। यहां तक कोई दिक्कत? ये वाला समझ में आई चीज? हैड के साथ क्या लगा दोगे? नॉट लगा दोगे, तो वो क्या बन जाएगा? नेगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। जैसे कि बनाओ फटाफट से, उसने मुझे अपनी किताब नहीं दी थी। उसने मुझे अपनी किताब नहीं दी थी। ठीक है, बताओ कैसे बनाओगे? उसने मुझे अपनी किताब नहीं दी थी। She had not given, verb की थर्ड फॉर्म है। She had not given me her book, यही होगा। शी क्या हो गया? सब्जेक्ट। ये क्या हो गया? हेल्पिंग वर्ब। ये क्या हो गया? नेगेटिव के लिए गिवन, वर्ब की third form and then object. Clear? बना सकते हो और वाक्य ऐसे? एक और बना के बताओ चलो मुझे फटाफट से। एक और वाक्य बताती हूं मैं आपको और फिर आप वो मुझे बना के बताओगे, फिर मुझे पता चल जाएगा कि आप लोगों को समझ में आया है या नहीं, मगज में आया या नहीं। चलो बेटा, अगला जो वाक्य है आपका वो है वह लड़का स्कूल, वह लड़का स्कूल कभी नहीं गया था। वह लड़का स्कूल कभी नहीं गया था। बनाओ फटाफट से, लगाओ फॉर्मूला। वह लड़का, that boy, शुरू कर दिया मैंने, बनाओ आगे। That boy, आगे क्या लिखोगे? Had never gone to school.
Had never gone to school, school कभी नहीं गया था। तो बोल रहे ना कभी नहीं के लिए हमने क्या लगाया? नेवर लगाया। नॉट से नहीं पता चलता कि वो कभी भी नहीं गया है। नॉट से हमें क्या पता चलता कि वो स्कूल नहीं गया है, लेकिन कभी नहीं गया है नेवर। ठीक है, और बनाए वाक्य फटाफट, या यहाँ तक समझ में आ गया? अब आगे बढ़ते हैं। चलो अब बात करते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस की। किसकी? इंटेरोगेटिव सेंटेंस की। सो इंटेरोगेटिव सेंटेंस अगर आपको बनाना है इसी के अंदर, तो आप कैसे बनाओगे? कैसे बनाओगे? हेल्पिंग वर्ब को उठाकर पहले रख दिया, फिर सब्जेक्ट लिखा, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई और फिर ऑब्जेक्ट लिखा। और इसी तरीके से अगर आपको इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाना है, मतलब प्रश्न सूचक नकारात्मक वाक्य बनाने हैं, तो आप क्या करोगे? Helping verb plus subject plus not. और अगर आपको नॉर्मल नकारात्मक बनाना था पास्ट परफेक्ट का ही, तो आप क्या करते थे, उसमें हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाते थे, लेकिन इंटेरोगेटिव नेगेटिव में आप सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाओगे। ठीक है, प्लस वर्ब की third form plus object. Clear है यहाँ तक? सब कोई सवाल बताती हूँ मैं, आप वो लिखोगे क्या, करोगे क्या, बताओ फटाफट से। क्या उसने तुमसे बात कर ली थी? क्या उसने तुमसे बात कर ली थी? बताओ, ये सवाल है, बताओ अब इसका, बनाओ फटाफट से। कितने बच्चे देखती हूँ मैं, बनाती हूँ, जल्दी बताओ। क्या उसने तुमसे बात कर ली थी? सका, ये प्रश्न सूचक बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगी। हैड she talk का क्या लिखूँगी वर्ब की third form? Talked. Had she talked to you. समझे? आ रहा है बनाना या नहीं आ रहा है? इसी तरीके से इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस भी बन जाएगा। अगर आपको इसी का इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो क्या बनेगा? क्या उसने तुमसे बात नहीं कर ली थी, नहीं करी थी? क्या उसने तुमसे बात नहीं करी थी, तो आप क्या लिखोगे? Had she not talked to you.
राइट। तो ये क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई और ये ऑब्जेक्ट हो गया, है ना। चलो अब बात कर लेते हैं past perfect continuous tense की, और फिर क्या होगा, हमारा past tense भी खत्म हो जाएगा। सो past perfect continuous, अब एक बात बताओ, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस जो था उसको आप किस तरीके से पहचान रहे थे? जो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस था वो उसे आप कैसे पहचान रहे थे, जल्दी से याद करो। याद आ रहा है कुछ? से रहा है, से रही है, इस तरीके का कुछ पढ़ रहे थे हम, बार बार सिंस का, फॉर का इस्तेमाल देख रहे थे, है ना। तो भाई क्या था उसमें, पहचान कैसे कर रहे थे आप उसकी? पास्ट परफेक्ट टेंस की पहचान कैसे कर रहे थे, जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ। आपने देखा होगा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की पहचान आप कर रहे थे से रहा है, मतलब कोई काम जो है वो पास्ट में शुरू हुआ था और वो अब तक चल रहा है। ये तो था प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस जो लगातार चल रहा है, पास्ट में शुरू हुआ था और अभी भी चल रहा है। लेकिन past perfect continuous क्या है? past perfect continuous की पहचान आप कैसे करोगे? कोई आइडिया? से रहा था, ऑब्वियसली बताया है मैंने आपको, से रहा था, से रही थी, से रहे थे, राइट? यही था कि नहीं था? यही होगा या नहीं होगा? से रहा था, से रही थी, से रहे थे। जैसे मैं बोलूं कि मैं एक घंटे से किताब पढ़ रहा था, किताब पढ़ रहा था। सिंस और फॉर का इस्तेमाल बता चुकी हूं मैं। सिंस किसके लिए लगेगा? पॉइंट ऑफ टाइम के लिए। पॉइंट ऑफ टाइम के लिए क्या लगेगा? सिंस। यही बताया था क्या? आप बताओ, इसीलिए लिखते हैं हम चीजें, मेरे को पता चलेगा कि किसके लिए सिंस बताया था, किसके लिए फॉर बताया था।
तो बेटा सही है, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए ही हमने सिंस बताया था, और ड्यूरेशन बताने के लिए हम फॉर का इस्तेमाल कैसे करते हैं, जैसे कि दो घंटे, तीन घंटे, चार साल, पांच साल। लेकिन जब पॉइंट ऑफ टाइम बता देते हैं, जैसे from two o'clock, since three o'clock, तब हम क्या करते हैं, सिंस का इस्तेमाल करते हैं जब हम पॉइंट ऑफ टाइम बताते हैं। सो, अब इसका फॉर्मूला क्या होगा मैम, आपने ये तो बता दिया, इसका फॉर्मूला भी बता दो। सो, बेटा फॉर्मूला कुछ भी नहीं है, सब्जेक्ट प्लस क्या लगाओगे, हैज हैव लगाते थे, यहां हैड लगा दोगे, प्लस हैज हैव के साथ क्या लगाते थे वहां पे, बीन, तो यहां पे भी बीन लगा दो, प्लस अब कॉन्टिन्यूअस टेंस में क्या बताया, हमेशा क्या लगेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, यही लगेगा, प्लस सिंस या फॉर, प्लस टाइम, ठीक है, since two hours, since two o'clock, since two o'clock या फिर फॉर टू आवर्स, इस तरीके से, प्लस ऑब्जेक्ट। बनेगा क्या ऐसे ही सेंटेंस, बना पाओगे? अब देखो इसमें ना गलती की है मैंने एक, क्यों की है गलती? क्योंकि आपको याद होना चाहिए कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में क्या बताया था, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में क्या मैंने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी के बाद ही सिंस फॉर लगाया था, या बाद में ऑब्जेक्ट लगाया था, लास्ट में सिंस फॉर लगाया था? जल्दी बताओ कहां लगाया था? यार बोलते नहीं हो आप लोग, मैं जब चीजें लिखती हूं तो। जल्दी बताओ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट लगेगा ना यार, हर जगह यही तो करते आ रहे हैं इतनी देर से। प्लस सिंस या फॉर या उसके बाद टाइम, ठीक है, सिंस फॉर के बाद टाइम। अब कोई एक सेंटेंस उठा लेते हैं फटाफट से, उठा लें, उसको बनाएं, हम बनाएं क्या? वह दो घंटे से स्टेज पर गाना गा रही थी। वह दो घंटे से स्टेज पर गाना गा रही थी, गाना गा रही थी। बना दो फटाफट से, She had been, देखते जाओ formula, she had been singing, क्या गा रही थी, ऑब्जेक्ट क्या है, सॉन्ग, दो घंटे से, ड्यूरेशन है फॉर टू आवर्स। अच्छा, स्टेज पर गा रही थी, ये तो आपने लिखा ही नहीं, स्टेज पर गा रही थी ये तो आपने लिखा ही नहीं। She had been singing song on stage for two hours. Object क्या है, on stage, singing song on stage for two hours, singing song on stage for two hours. बन गया क्या, या अभी भी मैंने कुछ गलत बनाया है या सही बनाया है, बताओ। कुछ गलत बनाया है या कुछ सही बनाया है, कुछ गलती है क्या या नहीं है? ठीक है, पास हो गई मैं। चलो एक और वाक्य बनाते हैं। ध्यान रखना है बस, जब मैं लिख रही हूं तो आपके दिमाग में ये नहीं होना चाहिए कि हाँ मैडम लिख देगी और हम पढ़ लेंगे। आपके दिमाग में फॉर्मूला ऑलरेडी होना चाहिए कि ये ही होगा, ये फॉर्मूला बताया था, ये ही होगा, ऐसे बनेगा। फिर आप बोलो कि ये यहां पर गलत है। स्पॉट the error और क्या होता है, ऐसा ही तो होता है, ऐसे ही तो एरर फाइंड करना होता है उसमें कि अरे ये तो सेंटेंस मैडम गलत लिख दिया, यही एरर फाइंड करना है आपको एग्जाम में भी, राइट। चलो अब बढ़ते हैं आगे, एक और कर लेते हैं अपन एग्जाम्पल फटाफट से, ताकि हमारा ये जो कॉन्टिन्यूअस टेंस है ये भी खत्म हो जाए, राइट। एक दो वाक्य मुझे और बना के बता दो। जैसे हम बना सकते हैं, हम सोमवार से स्कूल जा रहे थे, हम सोमवार से स्कूल जा रहे थे। बताओ क्या बनाओगे? सोमवार से स्कूल जा रहे थे, हम सोमवार से स्कूल जा रहे थे। तो देखो, हम we had been, जाना गो के साथ ING, so we had been going to school. जा कहां रहे थे? स्कूल जा रहे थे। कब से? हमें पॉइंट ऑफ टाइम दिया है, सोमवार से, सिंस मंडे।
कोई दिक्कत आई वाक्य बनाने में? मैंने कुछ गलत बनाया है क्या? ढूंढो, या सही बना दिया मैंने? कोई गलती है क्या? कॉन्फिडेंटली बताओ, कोई गलती है या नहीं है, या सही है ये वाक्य? सही बनाया है तो सही बनाया यार, ये लिख दिया सब्जेक्ट हैड बीन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, ऑब्जेक्ट सिंस या फॉर, और फिर हमने अपना टाइम लिख दिया। सही तो है, है ना? चलो पास्ट कॉन्टिन्यूअस भी हो गया। अब अगर आपको इसमें क्या करना है कि भाई नेगेटिव सेंटेंस बनाना है past continuous का ही, इसी में बनाना पड़ेगा, यहीं लिखना पड़ेगा मुझे। अगर आपको past perfect continuous tense के अंदर नेगेटिव बनाना है तो आप क्या करोगे बताओ, क्या करोगे नेगेटिव बनाने के लिए? हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा देना। क्या करोगे? हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा दो। Subject plus helping verb plus had been है ना, है कि नहीं है? अब ये बताओ कि हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाओगे, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाओगे या फिर हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाओगे, यस चलिए, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाओगे या फिर बीन के बाद कि helping verb plus been plus not, इस तरीके से लगाओगे, या फिर हेल्पिंग वर्ब हैड लगाकर फिर नॉट लगाओगे फिर बीन लगाओगे। जल्दी बताओ मुझे क्या करोगे यहाँ पे, कैसे बनाओगे, कौन सा वाला सही है? तो बेटा ये वाला सही है। हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगता है, that is had के बाद यहाँ नॉट लगेगा एंड then been आएगा। So subject, helping verb had, not plus been plus verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस सिंस या फॉर और फिर उसके बाद में टाइम। ठीक है, तो बनाओ कोई नेगेटिव वाक्य, बताओ जल्दी से बताओ कोई नेगेटिव वाक्य।
लड़के मैदान में एक घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे थे। लड़के मैदान में, लड़के मैदान में क्या नहीं कर रहे थे? एक घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे थे। जल्दी जल्दी बताओ, टाइम होने वाला है, क्लास खत्म करनी है मेरे को। लड़के मैदान में एक घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे थे। सो नहीं खेल रहे थे, क्या लिखूं मैं यहाँ पर? पहले हिंदी में लिख देती हूँ, भूल जाओगे वरना। लड़के, हमें क्विज भी खेलना है अभी। मैदान में एक घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे थे। बना दिया क्या? लिखो, the boys had not been playing cricket for one hour. कोई गलती है यहाँ पर? मैदान कहाँ रह गया? The boys had not, the boys had not been playing cricket कहाँ पर? In the ground. पप्पा जी लिखेंगे क्या ये? For one hour. चलो, अगर आपको अभी इसका इंटेरोगेटिव बनाना है तो आप क्या करोगे? हेल्पिंग वर्ब को उठाकर पहले रख दोगे, मात्र हेल्पिंग वर्ब को उठाकर पहले रख दोगे। अगर आपको इसी का बनाना है, क्या लड़के मैदान में एक घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे थे, तो आप क्या बनाओगे इसका? Had the boys not been playing cricket in the ground for one hour. Helping verb को उठाकर क्या रख दिया हमने? पहले रख दिया। ये हो गई हेल्पिंग वर्ब, ये हुआ सब्जेक्ट, ये हुआ नेगेटिव वाक्य के लिए, ठीक है। Then verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, यहाँ पर हमने बीन लगा दिया और फिर ऑब्जेक्ट सिंस फॉर और टाइम लिख दिया।
यहां तक कुछ दिक्कत समझ में आ गया? तो चलिए इस तरीके से हमारा जो past tense था वो भी आज खत्म हो गया। पास्ट के सारे चारों पार्ट जो है वो हम पढ़ चुके हैं, सही है। तो अगर आपको और क्वेश्चंस करने हैं तो हम इसका एक, अ, रिवीजन भी करेंगे, वन शॉट रिवीजन, उसमें मैं क्वेश्चन आंसर्स ही क्वेश्चन आंसर्स आपको करवाऊंगी, ठीक है। उसमें हम देखेंगे सारे फॉर्मूलाज लगा लगा के और एग्जाम्पल्स। सो अब एक क्विज खेल लेते हैं फटाफट से। सो पहला क्वेश्चन है ये, you blank space not left yet. You blank space not left yet. Next question, I had never blank space her before. See, saw, seen या नन ऑफ द अबव। हो गया क्या? चलो यहां क्या लिखोगे? You blank space not left yet, you had not left yet. सही है, क्योंकि will would का तो इस्तेमाल ही नहीं सिखाया मैंने अभी तक आपको। ये तो विल और वुड क्या है, फ्यूचर के लिए यूज होते हैं। आगे, I had never blank space her before, मैंने उसे पहले कभी भी नहीं देखा, मैंने उसे पहले कभी भी नहीं देखा। I had never seen her before. Had के साथ वर्ब की third form, that is see की third form seen, option number C. सही है। तो चलो हमारी आज की जो।